नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana और मैं किरण शर्मा। देखिए, हम अपने Desh Rojana मल्टीमीडिया के माध्यम से और रेडियो रोजाना के माध्यम से आप सभी लोगों को कनेक्ट करे रहते हैं और न्यूज़ से रिलेटेड, पॉलिटिकल से रिलेटेड हर चीज़ों को आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन इस खास एपिसोड में मैं आपकी मुलाकात एक बहुत ही स्पेशल शख्स से कराने जा रही हूं, जो ना तो किसी पॉलिटिकल रिलेटेड है और ना ही बल्कि एक मोटिवेशनल है, कई बच्चों का, कई लोगों की मोटिवेशन हो सकती है। मेरे साथ इस समय मौजूद है 19 years old Pakhi Bhagat. Welcome Pakhi to our show Desh Rojana में। pakhi bhagat ने हाल ही में स्टार मिस टीन इंडिया 2024 में पार्टिसिपेट किया और महज 19 साल की उम्र में Miss Beautiful 2024 का खिताब अपने नाम किया है। देख भी पा रहे होंगे आप कि Miss Beautiful का खिताब इन्हें मिलना कितना जरूरी था, क्योंकि जिस तरह से इनका नाम है पाखी और उसी तरह से इनकी सुंदरता, तो Miss Beautiful का खिताब इन्हीं को मिलना था। पाखी, सबसे पहले शो की शुरुआत करने से पहले आपके जो नाम है, मैं आप जानना चाहूंगी कि क्या आपको अपने नाम का मतलब पता है, क्योंकि हर कोई का एक सवाल होता है कि क्या आपको अपना नाम का मतलब पता है?
बिल्कुल अ, मेरा नाम जैसा कि उन्होंने बताया पाखी।
जी।
पाखी का मतलब होता है एक्चुअली एक बंगाली नाम है, राइट?
जी।
अ, तो पाखी का मतलब होता है एक चिड़िया, एक खूबसूरत छोटी सी चिड़िया। और मैंने पूरी कोशिश की है और मेरी कोशिश जारी रहेगी कि मैं इसी नाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बनाऊं। जैसे चिड़िया उड़ा-, उड़ान भरती है, मैं उसी तरीके से अपनी ज़िंदगी में आगे ऊंची उड़ानें भरते रहना चाहती हूँ।
जी।
और इसी वजह से मेरे को लगता है कि मेरा नाम जो है मैं उसको पूरी तरीके से जस्टिफाई कर सकूँ।
पाखी, सबसे पहले लोगों को जैसे मैंने बताया कि आपने हाल ही में Miss Beautiful 2024 का खिताब जीता है। देखिए, कुल 34 लोगों ने इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था, जिन सभी को मात देते हुए पाखी ने दो टाइटल अपने नाम किए, एक Miss Beautiful का और दूसरा नेशनल कॉस्ट्यूम का बेस्ट में। ओके, तो ये दो खिताब जो है पाखी ने अपने नाम किए हैं। और इस पूरे शो की शुरुआत करने से पहले पाखी आपसे जानना चाहूंगी कि कैसा रहा अब तक का सफर, कैसे शुरुआत हुई?
शुरुआत में मैंने बिल्कुल भी सोचा नहीं था कि मैं ऐसा कुछ करूँगी, ना मेरा कोई ऐसा प्लान था कि मैं यहाँ पार्ट लूँ।
जी।
अ, इनके ऑडिशंस चल रहे थे पिछले साल से। मैंने ऑनलाइन सोशल मीडिया पे यूं ही देखा कि इनका ऑडिशन चल रहा है अक्टूबर में पिछले साल। तो उस टाइम पर मेरा स्कूल ख़त्म ही हुआ था, उसी साल पिछले साल ही अप्रैल में मेरा स्कूल ख़त्म हुआ था। और मैं उसके बाद यूं ही छोटे-मोटे शूट्स कर रही थी, कमर्शियल शूट्स हो गए, मेकअप शूट्स हो गए। तो मेरा इंटरेस्ट बनने लगा था यहाँ पे इस, इस लाइन में। तब मैंने देखा कि इनके ऑडिशंस हो रहे हैं और मैंने कहा, मैं उस टाइम 18 ही साल की थी, तो मैंने कहा अभी तो मैं यहाँ पार्ट ले सकती हूँ क्योंकि ये टीनेजर्स का पैजेंट था। तो मैंने यूं ही बस, अ, ऑडिशन दे दिया, बिल्कुल कोई होप्स नहीं थी, लगा नहीं था कि मैं जीतूंगी। इनफैक्ट घर वालों को बताया भी नहीं था कि मैं ऑडिशन दे रही हूँ। तो ऑनलाइन ऑडिशंस थे, पहले, पहला लेवल क्लियर होने के बाद second audition one on one, वीडियो कॉल पे था और तब तक भी मेरे घर वालों को पता नहीं था कि मैं ऐसा कोई ऑडिशन दे रही हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं था कि मैं सिलेक्ट हो भी सकती हूँ।
हम्म।
और सिलेक्शन होने के बाद उस ऑडिशन में भी वॉक करनी थी, इंटरव्यू देना था, अपना अपने बारे में बताना था जजेस को, और वहाँ सिलेक्ट होने के बाद मैंने अपने घर पे ये बात बताई कि मैं सिलेक्ट हो चुकी हूँ। तो सभी बहुत हैरान भी थे और बहुत खुश भी थे। और मुझे लगता है कि अगर मेरे घर वालों का सपोर्ट ना होता उस टाइम पर जब मैंने उनको बताया भी नहीं और सिलेक्शन हो गया, उनके सपोर्ट के बिना मैं यहाँ तक बिल्कुल भी ना पहुँच पाती। तो सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है।
एक बहुत बड़ा सरप्राइज सबको मिला कि आपने आखिर में, और खासकर अब ये जो जीत मिली है इसका तो सबसे बड़ा।
बिल्कुल, बिल्कुल। और अ, मेरी सिंगल मदर हैं, तो हम लोग पहले मुंबई रहते थे और हम लोग यहाँ शिफ्ट हुए।
जी।
उसके बाद पूरी तरीके से इस लाइन से मेरे घर वालों का और सभी का पूरा फोकस हट चुका था। इन इतने सालों में भी मैंने बहुत सारे अलग-अलग सपने देखे, मैंने बहुत साल म्यूज़िक किया और प्रोफेशनली मैंने म्यूज़िक परस्यू करा। बिल्कुल ना कभी सोचा था कि ऐसा हो जाएगा और ना कभी घर वालों को कोई अंदाज़ा था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो बहुत ही सडन था, बट फिर यही कहते हैं ना कि अगर उनका सपोर्ट नहीं होता, इतना सडन, इतनी जल्द सब कुछ होने पर भी, तो मैं यहाँ तक कभी भी ना पहुँच पाती।
ये जो इंटरेस्ट है आपने बताया कि मॉडलिंग में, मैं जानना चाहूंगी कि कैसे क्या देखकर, क्योंकि जब हम कुछ देखते हैं कि हाँ मैं भी ये कर सकती हूँ जब मन करता है, तो कैसे ये आया आपके?
हम्म। देखिए, बचपन में मैंने हमेशा देखा था कि मम्मी-पापा दोनों मॉडलिंग करते थे। उनकी पुरानी फ़ोटोज़, उनके पुराने अ, न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स, तो सब देखकर मुझे हमेशा ये लाइन फ़ैसिनेटिंग तो बहुत लगती थी और मुझे लगता है सबको ही लगता है कि बहुत ही रोमांचक लाइफ़ होगी अगर हम इस लाइन में चले जाएँगे तो।
हम्म। जी।
बट मेरे मम्मी-पापा ने मुझे हमेशा बता के रखा था कि जो दिखता है वो होता नहीं है। जितना तुम्हें लग रहा है कि बहुत रोमांचक लाइफ़ होगी, बहुत मस्ती मज़े, उतनी ही मेहनत भी करनी पड़ती है। तो वो सब जानने के बाद उतने सालों में मेरा वो सपना पीछे छूट गया। मैंने कहा कि नहीं, मैंने और बहुत सारी चीज़ें करने की सोची और जैसे बच्चों का होता है आज कुछ करना है, कल कुछ करना है, तो बहुत सारे अलग-अलग सपने मेरे बदलते रहते थे। बट स्कूल ख़त्म होने के बाद ही मैंने छोटे-मोटे काम मॉडलिंग के शुरू करे, तब भी तक भी मेरे को बिल्कुल ये नहीं था कि नहीं मैं इसी में आगे बढ़ूँगी। मैंने कोर्स भी अलग-अलग किए, बहुत सारी चीज़ें करने की सोची। जब ये अब जब मेरे को लगता है कि मैंने ये चीज़ हासिल कर ली है तो डेफ़िनेटली मुझे इसी लाइन में आगे बढ़ना है और मैं इसी में आगे कुछ करना चाहती हूँ।
आपने बताया कि अपने मम्मी पापा भी इसी लाइन में रह चुके हैं, तो उनको देख के आपको लगा है ना।
बिल्कुल।
तो मैं जानना चाहती हूँ कि जैसे घर में हम लोग ज्यादातर अपने रहते हैं, पेरेंट्स से डिस्कस करते हैं, आपने तो स्टार्टिंग में उन्हें बताया नहीं वरना वो और ज्यादा <laughs> खुश होते हैं ना।
हुँ, बिल्कुल।
पर ये कि क्या आपको घर में सुनना, कभी जैसे सुना हो पेरेंट्स के मुंह से कि हाँ ये ऐसा अच्छा हो सकता है या हम जब थे तब ऐसा होता था, तो कैसे आपको घर में कैसा माहौल मिला उस टाइम पे?
हुँ। जब मैंने उनको ये बताया कि मेरा सिलेक्शन हो चुका है, उस टाइम पर मेरे घरवालों के लिए ये लाइन बहुत अलग नहीं थी।
हम्म।
जिनके घरवालों का इस लाइन से, इस फील्ड से कोई कनेक्शन नहीं है, उनके लिए शायद ऐसा कुछ जानना और बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग हो सकता है।
हम्म।
तो मेरे घर वालों ने बहुत शांति से मेरी बात सुनी कि ये ऐसा होने वाला है, यहाँ पे ये होने वाला है, वो होने वाला है और सब कुछ जब मैंने उनको उस दौरान भी बताया तो उनको काफ़ी चीज़ें ऑलरेडी मालूम थी। तो उस वजह से मुझे लगता है उनका भी मुझे सपोर्ट करना थोड़ा आसान हो गया। एंड डेफिनेटली आज से इतने सालों पहले जिस तरीके से ये फील्ड चलती थी, उससे अब वो चीज़ें काफ़ी बदल चुकी हैं।
हम्म।
तो मम्मी ने भी कहा कि काफ़ी कुछ ऐसा है जो उनको सीखने को मिल रहा है, जो उन, उनके टाइम पे बहुत अलग तरीके से होता था। आजकल एक्सपोजर पूरा सोशल मीडिया के थ्रू होने लगा है। तो काफ़ी कुछ मुझे लगता है मैंने भी अपनी मम्मा मम्मा पापा से सीखा है और काफ़ी कुछ अब जो कि वो नए अ, दौर पे जिस तरीके से ये फील्ड चल रही है तो उनको भी काफ़ी कुछ नया सीखने को मिल रहा है। तो बहुत ही एक अच्छी फीलिंग होती है जब आपको लगता है कि बड़े होकर आप भी अपने मम्मी पापा को कुछ सिखा पा रहे हैं और वो भी उस चीज़ से बहुत खुश हैं।
हम्म, जैसे ऐसा होता है कि डॉक्टर है तो पेरेंट्स डॉक्टर है तो बच्चे का भी मन करता है डॉक्टर है, इंजीनियर है तो उनका भी, तो आपका भी सेम उसी सीक्वेंस में हुआ ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अब मैं आपसे जानना चाहूंगी, जैसे आपने बताया कि आपने अलग-अलग कोर्सेज किए और हर किसी का माइंड जो है वो धीरे-धीरे बदलता रहता है कि आज मैं ये करूँ, कल ये करूँ, या दूसरे को देख के मन करता है कि मैं भी वो करूँ।
बिल्कुल।
तो आपने मास कॉम परस्यू किया हुआ है।
हाँ जी।
मॉडलिंग और मास कॉम दोनों ही ऐसे करियर है जहाँ खुद को निखारा जा सकता है, जहाँ खुद की प्रतिभा को बाहर लाया जा सकता है, और दोनों ही ऐसे हैं जहाँ हम अपने आप को प्रूव कर सकते हैं, मतलब जो हमारे मन में है हम उसको बाहर ला सकते हैं, एक अपना स्टैंड ले सकते हैं। कैसे मॉडलिंग से आपके मन में आया कि मैं मास कॉम करूं, क्योंकि अदर कोर्सेज भी आजकल बहुत सारे हैं, क्यों आपने मास कॉम चूज किया?
बिल्कुल। पहले जब मेरे मन में मॉडलिंग का कोई ख़्याल था ही नहीं, तब भी ये चीज़ मेरे मन में ज़रूर थी कि मैं लोगों तक पहुँचूँ, लोग मुझे जानें या मैं अपनी मन की बात लोगों तक पहुँचा सकूँ। ये सपना एक्चुअली मेरे फादर का था। वो हमेशा से यही चाहते थे, इनफैक्ट वो मुंबई गए भी इसीलिए थे कि वो सोसाइटी में एक इम्पैक्ट बना सके, लोग उनको जानें।
हम्म।
बट उनका वो सपना पूरा नहीं हो पाया। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि उनका सपना मैं पूरा कर रही हूँ, मैं ये कहूँगी कि उस दौर में इतने सालों में कहीं न कहीं वही मेरा भी सपना बन गया अनजाने में। तो मुझे बहुत अ, हमेशा से यही होता था कि नहीं, मैं भी यही चाहती हूँ लोग मुझे जानें, मैं अपनी बात लोगों तक पहुँचा सकूँ या फिर जो मेरी आवाज़ है वो सब तक पहुँच सके। तो मैंने मास कॉम चूज़ किया एंड उसके साथ-साथ मैंने रेडियो प्रोडक्शन में डिप्लोमा भी लिया 6 महीने का।
हम्म।
एंड क्योंकि मैं यही चाहती थी कि अगर मैं किसी भी मास मीडिया के तौर पे किसी भी अ, ज़रिए से अपने आप को लोगों तक पहुंचा सकूं तो कहीं ना कहीं वो मेरा सपना ही नहीं, मेरे पापा का सपना भी पूरा होगा। तो इस वजह से मैंने अ, mass comm and journalism pursue करा एंड इसी वजह से मैंने डिप्लोमा लिया रेडियो प्रोडक्शन में भी।
तो जिस तरह से आपने बताया कि इसी वजह से ये आपका फर्स्ट ईयर है ये या फिर सेकंड ईयर है, तो आफ्टर दैट आप पास आउट हो जाएंगे और फिर उसके बाद एक और नए मुकाम की तरफ बढ़ेंगे।
सेकेंड ईयर चल रहा है। हाँ जी। बिल्कुल, बिल्कुल। अभी देखते हैं, अगर मुझे लगता है कि उसके अ, ये मास कॉम एंड रेडियो प्रोडक्शन वगैरह करने के बाद मुझे वहाँ पर और अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं तो बिल्कुल मैं वो भी परस्यू करना चाहूँगी मॉडलिंग के साथ साथ। ये एक ऐसी लाइन है जिसको आप अपना पूरा चाहें तो पूरा फोकस भी दे सकते हैं और चाहें तो अगर आप में सच में वो इच्छा है करने की तो आप लाइफ में कुछ और परस्यू करते हुए भी इस लाइन को साथ लेके चल सकते हैं।
रेडियो का आपने बताया, रेडियो भी एक बहुत वाइड इंडस्ट्री है और काफी कुछ सीखने को मिलता है। कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका रेडियो का?
मेरा बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा। पता है, ऐसी काफ़ी चीज़ें थी जो मैंने पहले रेडियो के बारे में सोची थी और वो सच नहीं था।
हम्म।
हम लोग एक बहुत अलग परसेप्शन लेके दिमाग में चलते हैं।
हम्म।
तो जब मैंने एक्चुअल क्लासेस ली, जब मैंने सब कुछ सीखा, तब मुझे वो चीज़ें रेडियो के बारे में पता चली जो शायद आजकल की पीढ़ी को नहीं पता होंगी, राइट?
हम्म।
तो वो सब जानना वैसे ही इतना रोमांचक था और वो एक्सपीरियंस पूरा मुझे इतना सब कुछ सिखा गया कि मेरे को लगता है कि अब चाहे मैं उस फील्ड में कुछ आगे करूँ या मैं ना करूँ, जो चीज़ें मैंने सीखी हैं वो मेरे साथ हमेशा लाइफ लॉन्ग रहेंगी।
हम्म, क्योंकि कई लोग होते हैं जैसे दूसरे बताते हैं कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, इस लाइन में मत जाओ, ये ऐसा है, बहुत बर्डन है, तो हम छोड़ देते हैं पहले से, है ना, हम कर, हम कोशिश ही नहीं करते जाने की।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो आपके साथ ऐसा नहीं हो जाए, क्योंकि जब तक हम खुद कोई चीज नहीं करते जब तक हमें नहीं पता चलता कि उसका कैसा एक्सपीरियंस है। आपका रेडियो का एक्सपीरियंस अच्छा रहा है?
बहुत अच्छा रहा है। शुरू-शुरू में मेरे को याद है मेरी पहली कुछ क्लासेस में हमारी टीचर हमसे कहती थी कि तुम लोगों को लगता होगा कि बस करना क्या है, माइक के आगे बैठो, बोलो, हो गया, बट बहुत मेहनत लगती है। तुम्हारा जो शो चल रहा है उसके पहले और उसके बाद तुमको कई काम करने पड़ते हैं जो हम लोगों को नहीं पता होता है। तो वो सब जानने के बाद भी वो चीज़ मेरे मन से उतरी नहीं। मुझे लगा कि नहीं, ये सब जो भी कुछ है वो सब जान के समझ के उसके बाद हम डिसीजन लेते हैं कि ये चीज़ हमें करनी है या नहीं। बट मैं तो यही कहूँगी कि मेरा वो कोर्स करने का भी डिसीजन और वो एक जो पूरे छः महीने थे वो बहुत ही अच्छे गए और जो भी कुछ मैंने सीखा वो सब कुछ मेरे को सच में लाइफ लॉन्ग काम आएगा।
मॉडलिंग के बारे में जानना चाहेंगे कि किस तरह से आपने शुरुआत की है, किस तरह आप इस लाइन में आने के बाद एक, आपका एक्सपीरियंस रहा, और सबसे बड़ी चीज क्योंकि जब भी हम कुछ स्टार्ट करते हैं तो कई चीजें फेस करनी पड़ती हैं, कभी कभार ऐसा भी मन करता है कि बस अब मुझसे नहीं हो रहा, क्या आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ कि लगा कि नहीं अब मुझे नहीं करना, या इंटरेस्ट बरकरार रहा लास्ट तक?
हम्म। बिल्कुल, देखिए जब आपका सच में कुछ करने का दिल होता है ना, तो कई बार ऐसे टाइम हर सिर्फ मॉडलिंग में ही नहीं, आप ज़िंदगी में कुछ भी करने की सोचें, ऐसे टाइम ज़रूर आते हैं जब आपको लगता है कि अब ये थोड़ा मुश्किल हो गया है मेरे लिए करना, या जो हमने एक क्लियर रास्ता सोचा था अपने सपने तक जाने का वो वैसा नहीं हो पा रहा है।
हम्म।
और यही लाइफ की सच्चाई है, ये तो होता ही है। तो शुरुआत में तो बहुत मज़े आते थे कि शूट्स पे जा रहे हैं, फ़ोटोज़ हो रही हैं, अच्छी ट्रीटमेंट मिल रही है।
हम्म।
बट ऑब्वियसली बीच में जब यहाँ पर भी मेरा पाँच दिन का फिनाले था, वहाँ पर भी इतनी सारी लड़कियों के साथ रहना और देखना, कई थी जो मुझे हंड्रेड परसेंट लगता था ये तो मुझसे बहुत अच्छी हैं, शायद मैं इतना अच्छा नहीं कर पाऊँगी। बट उन 5 दिनों में मैंने उन उनसे कंपटीशन सोचने की जगह मैंने उनसे दोस्ती कर ली ताकि मैं उनसे कुछ सीख पाऊँ।
हम्म।
तो जो चीज़ें मुझे लगती थी कि उनकी मुझसे कहीं बेहतर हैं और मैं उन मैं उनके जितनी कंपटीशन में कभी नहीं आ पाऊँगी, मेरे को लगता है उन 5 दिनों में मैंने उनसे वो चीज़ें सीख लीं। तो यही होता है कि अगर आप सच में कुछ करना चाहते हो तो वो मुश्किल को आप मुश्किल की तरह मत देखो, आप उसको ऐसे देखो कि मैं इस चैलेंज से क्या सीख सकती हूँ। तो मैंने भी यही करा एंड इनफैक्ट ये लाइन सच में बहुत रोमांचक है। बहुत लोग बोलेंगे कि यहाँ पे ऐसा होता है, वैसा होता है, आपको नहीं, बट अगर आप खुद एक बार आके देखेंगे तो डिपेंड करता है कि आपका कैसा गोल है, आपका कैसा माइंडसेट है। अगर आप सच्चाई से और अच्छाई से कोई काम करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं।
आपने मॉडलिंग की बात के साथ आज भी कई लोग, बेशक लड़कियां आजकल हर फील्ड में आ गए, बट फिर भी मॉडलिंग को लेकर लोगों को लगता है कि नहीं, हमें अपनी बेटी को नहीं भेजना।
बिल्कुल।
तो आपने तो खुद उस चीज पे जाकर देखा है खुद के कैसा माहौल रहता है, क्या होता है, क्या क्या फेस करना पड़ता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
कुछ ऐसी लड़कियां जो मॉडलिंग की तैयारी करी है, उनके मन में है पर वो पूरा नहीं कर पा रही है, फैमिली सपोर्ट नहीं मिल पा रहा, घर वालों को लग रहा है कि नहीं आगे नहीं बढ़ना देना चाहिए या ये लाइन ठीक नहीं है, कुछ और करो, उन लड़कियों के लिए क्या आप बताना चाहेंगे, कोई मैसेज, कोई मोटिवेशन कि नहीं ऐसा नहीं होता है, रियलिटी कुछ और होती है, दिखता कुछ और है?
बिल्कुल। अम, काफ़ी लोगों के घर वालों के मन में और उनके पेरेंट्स के मन में ऐसी झिझक होती है, ये मैंने खुद देखा है। जो लड़कियों के साथ मैंने इन 5 दिन कम्पीट करा, उनके भी घर वालों कई ऐसे थे जिनको उन्हें मनाने में बहुत मुश्किल हुई, बहुत टाइम लगा, क्योंकि उनके मन में एक झिझक थी कि ये जो लाइन है यहाँ पर सही काम नहीं होता है या फिर गलत तरीके से लड़कियों को काम मिलता है।
हम्म। हम्म।
और देखा जाए तो आजकल ये हर जगह हो सकता है। आपको सच्चाई के रास्ते पे चलना अ, का एक आपका मोटिवेशन होना चाहिए कि मैं कुछ गलत काम नहीं करूँगी। और मेरे को ये लगता है कि जिनके भी पेरेंट्स के मन में ऐसी झिझक आती है और आप अगर ये लाइन में आगे कुछ करना चाहते हैं तो उनको आप ये चीज़ बहुत प्यार से समझाएं, बहुत धैर्य से, बहुत आराम से उनको ये चीज़ समझाएं कि ये होने को ये कहीं भी हो सकता है। उनको आपके ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए एंड आपके पेरेंट्स को, आपकी फैमिली को आपके ऊपर ट्रस्ट तभी होगा जब आप वो चीज़ बिल्ड करेंगे उनके साथ। आ, अगर हम किसी को भी इस लाइन में जाते हुए देखते हैं तो अक्सर बहुत क्वेश्चन मार्क्स आते हैं, बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं एंड डेफिनेटली मुझ पे भी किए और शायद आगे भी करेंगे।
हम्म।
बट अगर आपको पता है ना कि आप सिर्फ सच्चाई के रास्ते पे चल के कुछ कर रहे हो और आप एक सच्चे मन से कर रहे हो, तो आपकी वो जो एक सेटिस्फैक्शन है ना, उसके ऊपर कुछ नहीं है। दूसरों के शब्द हमें डिफाइन नहीं कर सकते और मैं यही मानती हूँ। तो आज या कल या कभी भी कोई आपके बारे में कुछ भी कहे, आपके अंदर एक ट्रस्ट होना चाहिए अपने ऊपर कि नहीं, जो मैं कर रही हूँ मुझे पता है मैं सच्चाई से कर रही हूँ। तो उसके बाद कोई कुछ भी बोले ना, आपको सच में खुद ही फ़र्क नहीं पड़ेगा।
कुछ ऐसी मेमोरी शेयर करना चाहेंगी जो अब तक की जर्नी में आपके साथ है, जैसे कैसे स्टार्ट किया, कुछ ऐसी कोई ना कोई ऐसी मेमोरी जरूर होती है जिसको देख के मतलब बाद में हंसी भी आती है और उस टाइम पे लगता है कि काश मैं कुछ और भी कर देती उस टाइम पे।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
जब मैंने ये ऑडिशन दिया था और सिलेक्शन हो गया था, तो जितनी भी लड़कियां थी हम सब आपस में बात करती थी, एक दूसरे को जानती थी, पहचानती थी कि हमको पाँच दिन वहाँ साथ रहना है।
हम्म। हम्म।
और हमारा दोस्ती करना थोड़ा आसान भी हो गया क्योंकि सबका गोल एक ही था, सब वही करना चाहते थे। तो वो एक कॉमन चीज़ होने के वजह से हम लोगों की बहुत अच्छी दोस्ती हुई। उन पाँच दिनों में भी हम लोगों ने एक दूसरे से इतना कुछ सीखा और सिर्फ सीखने और वो मोटिवेशन के अलावा भी जब एक ही गोल हो सबका और सब साथ में हो तो मस्ती तो ज़रूर होती ही है। तो इन पाँच दिनों में जो जीते जो हारे उसको साइड रख कर भी सब लोगों का एक ही कहना है कि जो हम लोगों की मेमोरीज़ बनी, जो हम लोगों ने साथ सीखा, जो हम लोगों ने साथ वो पाँच दिन बिताए, वो हमसे ज़िंदगी भर कोई नहीं छीन सकता। वो हमारे साथ शायद तब तक रहेंगे जब तक हम इस दुनिया में रहेंगे। तो वो एक एक्सपीरियंस ऐसा था जो मैं कभी भूल नहीं पाऊँगी और जो जीते या जो हारे वो भी कभी नहीं भूल पाएंगे। वो दोस्ती हमेशा बरकरार रहेगी। और बस इसी खुशी, इसी बात की खुशी है कि जो दोस्त मुझे वहाँ से मिले वो मेरे साथ हमेशा रहेंगे।
सब कोई नोन था उनमें या सब अनजान थे अलग अलग?
सब अनजान थे, सब। और ऐसा होता है अक्सर कि जब आप सेम ही लाइन में काम कर रहे हो या आप सेम ही लाइन में काम करना चाहते हो तो कहीं ना कहीं लोगों के कनेक्शंस निकल आते हैं। बट हैरानी की बात है कि सब अनजान थे, सबके लिए सब बहुत नए थे और फिर भी सभी ने बहुत अच्छे से एक दूसरे को ट्रीट करा और जो मेमोरी सबने साथ बनाई, ऐसा कोई कह नहीं सकता कि हम लोग उन पाँच दिनों में पहली बार मिले थे।
ऐसा होता है ना जैसे लड़कियों के लिए कहते हैं कि एक दूसरे की मदद नहीं करती, थोड़ी जेलसी वाली चीज आ जाती है, तो आपके, आपने ऐसा कुछ फेस किया, ऐसा लगा क्या?
बिल्कुल, बिल्कुल। मैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं कहूँगी। इनफैक्ट वहाँ जाने से पहले मुझे ऐसा लग रहा था कि ऐसी लड़कियाँ भी मुझे मिलेंगी जो शायद थोड़ी उखड़ी-उखड़ी रहें, बात ना करना चाहें या वो बस कंपटीशन को एज अ कंपटीशन लेके चलें।
हम्म, हाँ। हम्म।
बट यहाँ पर सबको पता था कि हम एक दूसरे के कंपटीशन हैं, बट उसके बाद भी सब लोग ऐसे बहनों की तरह उन पाँच दिनों में रही हैं। ये खुद एक बहुत हैरानी की बात है। और यही चीज़ से हम मेरे को मेरे को और सभी को ये भी सीखने को मिला कि कंपटीशन अपनी जगह पर है, बट उन मेमोरीज़ को चेरिश करना, उनको अच्छे से एंजॉय करना, उसका एक अलग ही मज़ा है।
अब आपने Miss Beautiful का खिताब तो जीत लिया है, आगे आपका क्या रहेगा? क्योंकि आप मास कॉम कर भी रही हैं और मिस ब्यूटी मतलब मॉडलिंग तो आप कंटिन्यू करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। मॉडलिंग को तो अब मैं मॉडलिंग का साथ नहीं छोड़ने वाली हूँ। पहले मुझे इतना कंफर्मेशन नहीं था कि हाँ मैं यही करूँगी आगे, पर अब जो मुझे इस चीज़ में इंटरेस्ट मिल चुका है और जो मुझे लगता है कि मैं कर सकती हूँ, वो एक बिलीफ आ गया, तो मैं उस बिलीफ को बरकरार रखूँगी because अपने अंदर वो बिलीफ लाना भी एक बहुत मुश्किल बात होती है। एंड क्योंकि अब वो चीज़ मैं हासिल कर चुकी हूँ, मैं अपने आप में एक बहुत कॉन्फिडेंट रह सकती हूँ कि नहीं मैं, और इस लाइन में अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कई बार आप काम ढूंढने जाओगे, आपको नहीं मिलेगा और आप सोचोगे कि शायद मुझ में कोई कमी थी, बट जो काम दे रहा होता है उनकी एक विजन बन गई होती है।
हम्म। बहुत ज़रूरी है। हम्म।
मैं सभी लड़कियों को भी यही कहना चाहूँगी कि इस लाइन में रिजेक्शन बहुत ज़्यादा है और किसी भी लाइन से सबसे ज़्यादा है। बट यहाँ पर रिजेक्शन होने का मतलब ये नहीं है कि आप में कोई कमी है। जो भी आपको काम देना चाहता है वो एक विजन पहले दिमाग में बना चुके होते हैं और जस्ट बिकॉज आप उनके विजन से मैच नहीं होते, इसका मतलब ये नहीं है कि वो कमी आप में है। तो उस चीज़ से गेट ओवर करके फिर आगे बढ़ने के लिए अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। एंड क्योंकि अब मुझे लगता है कि किसी हद तक मैं वो कॉन्फिडेंस अपने अंदर गेन कर चुकी हूँ, तो मैं इस लाइन से अब पीछे नहीं हटना चाहूँगी, मैं इसी में आगे बढ़ते रहना चाहूँगी। बट डेफिनेटली क्योंकि मैं मास कॉम जर्नलिज्म परस्यू कर रही हूँ, मैं मेरे को उसमें भी बहुत इंटरेस्ट है। मुझे ऐसा लगता है वो भी एक अपने आप में अलग दुनिया है और बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं जो आप वो कोर्स करके भी आप कर सकते हैं। तो लोगों को उसके बारे में भी इतना पता नहीं है। तो मैं चाहती हूँ कि मैं अपने इस जीत के बाद जो मुझे एक पेडेस्टल मिला है, एक प्लेटफॉर्म मिला है, उसके थ्रू मैं सिर्फ इसी चीज़ को नहीं बट उस एरिया को भी पूरा करूँ और लोगों को ये बात बता सकूँ कि वहाँ उस एरिया में भी, उस लाइन में भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं।
तो मेरे साथ इस समय pakhi bhagat थी और इन्होंने एक बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन शेयर की है, खासकर उन लड़कियों के लिए। जैसे इन्होंने बताया कि अक्सर ऐसा होता नहीं है जैसा दिखता है, और जो लड़कियां ये सोच रही हैं कि उनको रिजेक्शन मिल जाता है तो खुद में कुछ कमी है, बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है। क्योंकि कभी-कभी हमारा जो कॉन्फिडेंस है बहुत डाउन हो जाता है ये सोच के, और हम चीज़ों को पीछे छोड़ देते हैं, हम सोचते हैं कि हमसे नहीं हो पाएगा, लेकिन खुद पर विश्वास करना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी भी लाइन में आगे बढ़ना है तो खुद के ऊपर विश्वास होना बहुत ज़रूरी है। पाखी को भी पहले स्टार्टिंग में नहीं था, नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो सकता है, बट आज ये यहाँ पर है, हमारे साथ बैठी है और इन्होंने जैसे बताया कि मास कॉम ये कर रही हैं, तो होप कि आप आगे बहुत सक्सेसफुल हो। और जहाँ आज मैं बैठी हूँ आपका इंटरव्यू ले रही हूँ, कल आप भी मास कॉम करने के बाद किसी का इंटरव्यू लो और इसी तरह से आगे बढ़े।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल।
तो आपको कोई भी अगर आपके मन में सवाल है, अगर आप पूछना चाहते हैं मॉडलिंग से रिलेटेड, या जो भी लड़कियां हमारे शो को देख रही है वो पाखी से कुछ पूछना चाहती हैं, तो हमें कमेंट करके बता सकती हैं, उसका जवाब भी आपको जरूर मिलेगा। और इस तरह से मैं आपको इस शो के माध्यम से सबसे बड़ी चीज है कि सिर्फ 19 साल की उम्र में इन्होंने Miss Beautiful का खिताब जीता है। आप भी कम उम्र में कुछ भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है आपकी उम्र आपके सफलता के पीछे बाधा बने। कभी ये मत सोचिए कि आप अभी नहीं कर सकते, जीवन में कभी भी कुछ भी किया जा सकता है। बस जो अपना इंटरेस्ट है, आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो उस लाइन में आगे बढ़ें और जो अपनी कोशिशें हैं उन्हें कभी रुकने ना दें, क्योंकि यही कोशिशें आपको आपकी मंजिल तक ले जाती हैं। मेरे साथ इस समय pakhi bhagat मौजूद थी, जो कि अपने यहीं की रहने वाली, फरीदाबाद की।
जी।
तो ये हमारे लिए एक और गौरव का बात है कि ये यहीं की रहने वाली है, फरीदाबाद की। और इससे बड़ी क्या चीज हो सकती है, देश में बे-, बेटियां आजकल हर, अ, फील्ड में आगे हैं, हर कहा बेटियां, अभी हाल ही में मनु भाकर ने भी ओलंपिक्स में अपना परचम लहराया। बेटियां आजकल हर फील्ड में आगे हैं और इसी तरह देश का नाम रोशन कर रही हैं। उम्मीद है पाखी भी अपने जीवन में आगे और सफलता हासिल करेंगी, मॉडलिंग में भी और मास कॉम में भी। फिर होगी मुलाकात आपके लिए, जब तक के लिए देखते रहिए Desh Rojana। नमस्कार।